उत्तरप्रदीश सरकार की पहल पर मत्रह में इंवेस्टर समिट का आयोजन किया गया इस कारेक्रम कशबारम सांसधीमा मालनी ने किया इस इंवेस्टर समिट में 19,000 करोड की लागत से स्थापित होने वाली 165 एकाईयों से समंदित उध्यमियों ने भाग लिया इस कारेक्रम में विधायक श्रीकान शर्मा ने भी भाग लिया इंवेस्टर समिट की माध्यम से 40,000 लोगों को प्रत्यक्ष और 2,000,000 लोगों को अब प्रत्यक्ष रूप से लाभ मिलने की संभावना है सांसा धिमा मालनी का कहना है कि इस इंवेस्टर समिट में उन्होंने उद्योग जगत में आये लोगों को अपनी एकाईयां लगाने के लिए कहा है पहले जो भाइबीत का एक माहौल था वो नहीं है इस वक्त बहुत अच्छा है सब लोग बहुत अच्छा को अपरेट कर रहे हैं और बहुत काम होगा यहां कितने निवेस्पे सेकूर्टी हुई है कितने अध्योपतियों इसमें साइट को इसका बटाएंगे बाकी इतना में मौलुम नहीं है लेकिन काफी इन्वेस्टमेंट करने के लिए लोग तयार हैं तो यही बहुत बड़ी बात है हमारे लिए पधारो हमारे ब्रज यहां प्यापार की बहुत सारी संभावना है आप आईए आपका स्वागत है अवनेंदन है ब्रज 84 कोस के चौंखों की विकास के लिए सरकार संकल बद्ध है बड़ी संक्या में यहां हमारे भगवान कृष्ण के चाहने वाले भक्तों की संक्या लग जो हमारा जो एर कनेक्टिविटी है वो भी बहुत अच्छी होगी तो यहां पर बहुत सारी संभावना है नवेश की आप आईए यहां नवेश करिए हमारे ब्रज में आईए